सबी बाईयों को सुरेंदर संसनिवाल की तरफ से नमस्कार आज हमें एक बार फिर से जुगलान गाउं में हैं जो की इसार के बिल्कुल नस्दिक है और सुनिल बाई के गरपे हैं जिनकी हमने पहले भी आपको बहुती शांदार जोटियां और गाये दिखाई थी और काफी अच्छे असु रखते हैं सुनिल बाई इनसे बात करेंगे डिटेल से पूछेंगे जोटियों के बारे में जो इनके पास खड़ी हैं और उससे पहले मैं कहना चाहूंगा जो भी बाई हमारे साथ नए जुड़े हैं वो हमारे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करे ताकि हम जो भी नई वीडियो लेके आएं उसकी जानकारी आपको मिले उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुचे अभी इसके साथ चाथ जो भाई हमसे फेस्बुक पे जुड़े रहना चाहते हैं वो डिस्क्रिप्शन के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं अपने फेस् सकते हैं अभी सुनिल भाई से इन जोटियों के बारे में डिटेल से पूछेंगे और एक एक जोटी के बारे में जानकारी लेंगे सुनिल भाई सब कोन से ब्यांत की जोटी है यह यह पहले ब्यांत की तो भाई सब कितने दांत है यह च्यार दांत दूद कितना दे रही है भाई सब अठारा किलो दूद अभी त्यार है अच्छा तो इसे ज्यादा पे भी गई है दूद पे अच्छा पटियाला मेला में ब्यूटी कंपेटिशन में लगाना है के दूद में लगाना है ठीक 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 काड़ देगी इसको एकवार खोल के दिखा न भाई सब इसका पता वो कितना दूद लेती है इसका बाप कॉन है और इसका बाप कओं है बाप का पादर का पता है अबकर बहुत ही मुखका लेया अच्छा मोक्य पे बहुत ही शांदार जोटी एsh historically 하나MM सांगी देगा मंज्यूट पाहले ब्यांत की जोटी हैं बहुत शांदार और वजन जोटी में काफी शांदार है चार दानत जोटी एक्सट्रार को बिल went solo किलो 22 किलो दूद भी निकाल देगी अभी 18 किलो दूद नोर्मल डाइट में घर पे दे रही है और आगे जो अब की बार पटियाडा में नहीं होगा सायद मेला जो चपट चिडी मोहाली में होगा वहां ले जाने की त्यारी है भाई सब की बहुत ही शांदार जोटी शो क्व बिक्री के लिए तो इस जोटी के बारे में बताना भाई सब ये कोण से ब्यात की है पहले ब्यात है जी अच्छा तो दूद कितना है भाई सब नो दस किलो तो इसका रेट क्या रख था वाई सब आपने इसके जे 70,000 रूपे 70,000 रूपे इसको भी एक बार खूल के दिखा ना भाई साब पहले ब्यात की जोटी चार दात बताई ना भाई साब चोथे दान कटड़ा है के कटड़ी कटड़ा ठीक है तो ये देखिए बिल्कुल छोटे सिंग की अभी मिला नहीं है सिंग और सत्तर हजार उपे रेट है जोटी का बहुत ही बढ़िया एक जोटी और भी है सुनिल भाई के पास ये चार पसूं है तो इनके बारे में भी पूछेंगे ये जोटी पहली बार की ब्याने बार है बाई सब कितने दांत है ये या जी दो दांत तो कितने एक दिन में ब्या आईगी तो इसका कुछ पता है किया रिकार्ड है इसका ये मैं इसके तो इक तह Timothy से ली मैं हैं अच्直接 इसको भी एक बार कोले के ना बाई सब यह देखे का जोटी बहुत ही बडाय जोटी है और थोड़ा तोड़ा सा जो पैरों में है सोजिस भी आई होई है जो ठीके और बाई आई होई है इस करके थोड़ा सा लंगडा के चल रही है जोटी यह देखिए अधर की क्वालेटी थनाओ की क्वालेटी अच्छी चोड़े अधर की बनेगी तो यह देखिए यह बहुत ही बढ़िया है बाई साब के पास एक दोटी और है सुनिल बाई के पास इसके बारे में पूस्ते हैं यह कौन से ब्यात की है बाई साब पहले ब्यांत की यह कितना दूद दे आठ दिन की ब्याई में 12 किलो दूद है बच्चा क्या है साथ में कटड़ा के कटड़ा तो इसका क्या रेट रख है सुनिल बाई इसके एक साट रखी एक लाग साट जार रूपे तो क्या उमीद करते हैं कितना दूद निकाल देगी 14-15 किलो दूद की इसको भी दिखाना बाई साब एक बार खोल के लंबाई और उंचाई बढ़िया है जोटी की पेट पुछा अच्छा चार दांत है ठेक निकालती होई है चार दांत और अच्छी जोटी है बहुत ही बढ़िया यह देखिए फिल्कुल साफ सुत्री जोट यह देखिए चार दांत जोटी पहले ब्यात की और आठ दिन की ब्याई में 12 किलो दूद और बहुत ही बढ़िया साफ सुत्री जोटी है यह जो पसू है यह सुनिल भाई के गर पे खड़े हैं इन में से साइद यह जो पहले नमबर पे जोटी है यह तो बेच नहीं रहे है कह रहे हैं अगले ब्यात बेचेंगे तो आप हमें इसके साथ साथ जो भी बाई पसू लेने का इचुक हो मैं सुनिल भाई का नमबर भी दे रहा हूं साथ में आप हमें कमेंट्स में जरूर बताना आपको कैसे लगे सुनिल भाई के पसू और जो भी बाई पसू लेने का चुक हो वो सुनेल भाई से संपरक करें सभी भाई जीतने विदेश विदेश से हमारे साथ जुड़े हुए हमारी वीडियोज को देख रहे हैं मैं सभी भाईयों का बहुत बहुत धन्यवादी हूँ सभी भाईयों को मेरी तरफ से नमस्कार